Hello, welcome back to my channel. तो आप भी संतरा खा के उसका छिलका फेंक देते हो ना? तो चलो आज उससे बनाते एक रेसिपी तो बनाना स्टार्ट करते। तो सबसे पहले दो संतरा ले लो और उसे अच्छी तरह से आप धो लो। और धोने के बाद इसे थोड़ा पोंछ लो और पोंछने के बाद आप इसे थोड़ा कट कर दो। क्योंकि इसे कट करने से पहले आप एक चीज़ ध्यान देना कि अगर आप हरे कलर का जो संतरा होता है वो आप बिल्कुल भी मत लेना, जो थोड़ा ऐसा हो जाता है पीला टाइप में वो ले लेना। उसके बाद आप इसके छिलके को कोई सा भी शेप दे के कट कर दो। यहाँ पे मैं छोटा छोटा सा कट कर रही हूँ, सब एक शेप में हो जाए इसी के लिए। तो आप कुछ इस तरीक़ा से कट कर सकते हो जैसे मैंने किया था। तो सारे संतरों को आपको ऐसे ही कट कर देना है। और यहाँ पे देख सकते हो आप, मैंने दो संतरे का छिलके को इस तरह से कट कर दिया। उसके बाद आप लेंगे एक पैन। पैन में पानी गर्म होने के लिए छोड़ देंगे। करीब यहाँ पे हम एक गिलास पानी लेंगे और उसमें जितने संतरे के छिलके थे उसे अच्छी तरह से उसमें डाल देंगे। और डालने के बाद इसे हम बॉईल करने के लिए छोड़ देंगे। करीब आपको यहाँ पे आठ मिनट इसे बॉईल करने के लिए छोड़ना है और इसे बीच बीच में ऐसे हल्का चलाते रहना। तो आप देख सकते हो बहुत अच्छी तरह से बॉईल हो चुका है। तो हम इसे बॉईल इसलिए कर रहे हैं क्योंकि इसका जितना तीतापन है ना वो निकल जाएगा। तभी आपको एक बार यहाँ पे बॉईल कर लेना और आप देख सकते हो आठ मिनट हो चुका है बॉईल करते हुए। तो इसके पानी को हम चेंज कर देंगे, बॉईल वाले पानी को हटा देंगे और फिर से पैन में संतरा का छिलका डाल देंगे और फिर से हम यहाँ पे एक गिलास पानी डालकर इसे फिर से बॉईल होने के लिए करीब दस मिनट के लिए छोड़ देंगे। और इसे आप फिर से बॉईल होने दो दस मिनट में अच्छी तरह से और देख सकते हो अच्छी तरह से बॉईल हो चुका है। फिर आप इसका पानी निकाल दो और पैन ले लो। फिर पैन में आप डालो करीब एक बड़े कप से पानी। उसके बाद इसमें आप डालो करीब एक छोटे कटोरी से चीनी डालना है आपको। और इस चीनी को जब ये पिघल जाएगा तब इसमें हम डालेंगे संतरा का छिलका जो हमने बॉईल किया था वो। तो आप पहले चीनी को अच्छी तरह से मेल्ट होने दो तो ये अच्छी तरह से मेल्ट हो चुका है, आप देख सकते हो। और उसके बाद इसमें अब हम डाल देंगे संतरा का छिलका जो हमने बॉईल किया था। तो आप इसमें डाल दो अच्छी तरह से और इसे आप अच्छी तरह से मिला लो। अक्सर क्या होता है कि संतरा का छिलका वेस्ट हो जाता है, तो उसे वेस्ट ना करके हम आज संतरा का कैंडी बनाएँगे जो छिलका होता है उससे। तो संतरा भी वेस्ट नहीं हुआ, छिलका भी नहीं। और यहाँ पे मैंने एक कटोरी लिया है संतरा का जूस, फ्रेश जूस है। उसके बाद आप इसमें डाल दो इसे और इसे अच्छी तरह से मिलाओ। जब तक जब तक ये सारा पानी सूख नहीं जाता तब तक हमें इसे चलाते रहना है कि वो चिपके भी ना नीचे और अच्छी तरह से मिलाते रहे। तो आप बना सकते हो संतरा का कैंडी वो भी घर पर। और इसे बॉईल करने टाइम आप टाइम का ध्यान ज़रूर रखना, उससे ये होगा कि तीता बिल्कुल भी नहीं लगेगा। नहीं तो अगर बॉईल करने में थोड़ा टाइम कम लगाते हो तो वो उसका तीतापन नहीं जाने वाला है। तो आपको ऐसे ही करते रहना। और आप देख सकते हो आधा पानी सूख चुका है, तो अभी थोड़ा और इसका पानी है वो सारा हमें इसे अच्छी तरह से सुखा देना है।
तो आप देख सकते हो कि इसका सारा पानी सूख चुका है, सारा चीनी और पानी एब्जॉर्ब कर लिया है छिलका। तो अब इसे आप एक प्लेट में निकाल दो और प्लेट में हल्की तरह से फैला फैला कर आप इसे रख लो और इसे करीब आप दो से तीन मिनट ठंडा होने के लिए इसे आप छोड़ दो। उसके बाद हम यहाँ पे लेंगे शुगर पाउडर। तो यहाँ पे करीब आप एक कटोरी शुगर पाउडर ले लो और उसके बाद एक एक करके छिलका को उसमें डिप करना आपको अच्छी तरह से और इसे दो से तीन मिनट ड्राई होने के लिए छोड़ देना। तो सेम आपको ऐसा ही करना, थोड़ा टाइम लगेगा पर आपको सारे को कोटिंग अच्छी तरह से कर देना। और इसे आप धूप में भी चाहो तो रख सकते हैं दो से तीन मिनट, वरना फिर आप फ़ैन के नीचे भी इसे आप रख सकते हो। और सारे को आपको ऐसे ही कोटिंग कर देना है। और उसके बाद हमारे पास फ्रेश फ्रेश orange candy बनकर रेडी हो। तो यहाँ पे सारी कोटिंग अच्छी तरह से हो चुकी है और इसे मैंने दो मिनट पंखा में रख दिया था हल्का ड्राई होने के लिए। और उसके बाद आप देख सकते हो कि हमारा संतरा कैंडी बन चुका है, वो कितना ज़्यादा टेस्टी लग रहा है, आप देख लो। और ट्राई तो ज़रूर करना और ऐसी ढेर सारी वीडियोस के लिए मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड subscribe करना बिल्कुल मत भूलना और बेल आइकन पे क्लिक करना क्योंकि सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास आ सके। तो संतरा तो हम खा लेते हैं पर छिलका वेस्ट हो जाता है, तो ये आप ज़रूर ट्राई करो, इससे हमारा संतरा का छिलका बिल्कुल भी वेस्ट नहीं होने वाला है। और घर में ट्राई ज़रूर करना है, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। इसमें खट्टापन और मीठा जो हमारी कैंडी मिलती है उससे भी ज़्यादा अच्छा लगता है। तो अच्छा लगा तो please like, share and subscribe to my channel. मिलती हूँ नेक्स्ट video में। Take care and bye bye. Thank you, thank you for watching.